नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे। साथियों, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की आपकी फाइनल मेरिट लग चुकी है और जिन बच्चों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है अभी जो डॉक्टरी होने के बाद, अब उन बच्चों के मन में जो बच्चे रह गए थे उनके मन में बहुत ज़्यादा सवाल उठ रहे हैं कि सेकंड मेरिट लिस्ट आएगी क्या, क्या वेटिंग लिस्ट आएगी, कितनी वैकेंसी खाली रह चुकी हैं, ज्वाइनिंग डेट आपकी क्या है, चेंज हो गई है क्या, और एनसीसी वाले बच्चों के साथ क्या नाइंसाफ़ी हुई है। इस वीडियो में आपको सारी बातें करने वाला हूँ, एक एक सवाल आपका यहाँ पे कंप्लीट करने वाला हूँ, क्योंकि बच्चों के मन में बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं, तो एक एक पॉइंट पे यहाँ पे बात करने वाला हूँ मैं। वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव है आपके लिए, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। बच्चों सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा, देखिए ये नोटिस है जो अभी जो है आपको देखने को मिल गया होगा या आपको पता चल गया होगा कि आपकी जो है ज्वाइनिंग डेट यहाँ पे जो है चेंज हो चुकी है। ये जो है 24 तारीख को जो है आया था। इसमें आपको बता दूं मैं 29 तारीख में पहले जो आपका रोजगार मेला था जिसमें आपके ज्वाइन लेटर देने थे, 10,000 प्लस बच्चों को ज्वाइन लेटर वहाँ पे मिलने थे, तो 29 तारीख से बदलकर अब ये फरवरी में पहुँच गया है। अब ये जो है फरवरी में आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग दी जाएगी। तो बहुत सारे बच्चे इससे कंफ्यूज हैं, सर ऐसा तो हो ही नहीं सकता, रोजगार मेला पीछे कैसे हट सकता है। तो बच्चों यहाँ पे इन्होंने पोस्टपोन कर दिया है ये, तो ये अब जो है फरवरी में आपका यहाँ पे इन्होंने कर दिया है। इसका कारण भी है क्योंकि जब तक बच्चे सेलेक्ट नहीं हो पाएंगे सही तरीके से, एक 10,000 बच्चों को ज्वाइन लेटर देना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। एक अच्छा जो है इंप्रेशन जाता है जब 10,000 बच्चों को वहाँ पर जो रोज़गार मेला में ज्वाइनिंग दी जाएगी। तो वहाँ पे इस चीज़ को करने से, क्योंकि अभी तक भर्ती कंप्लीट नहीं हुई है ये, तो इसीलिए इसको थोड़ा पीछे हटा दिया गया है। तो यहाँ पे आपकी फरवरी में अब जो है ज्वाइनिंग होगी, फरवरी में आपको ये ज्वाइन लेटर मिलने वाला है। अब बहुत सारे बच्चों के मन में सवाल हैं, अलग अलग तरह की भ्रांति हैं कि सर क्या सेकंड मेरिट आएगी, तो इसमें टोटल बात करने वाला हूँ बच्चों। यहाँ पे आप देखिएगा, यहाँ पे टोटल आपकी जो वैकेंसी थी बच्चे कितनी थी, सात हज़ार पाँच सौ सैंतालीस बच्चों आपकी यहाँ पे वैकेंसी थी, जिसमें से बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर ये पूरी नहीं भरी गई हैं। टोटल कितनी भरी है बच्चों इन्होंने, उनहत्तर यानी कि उनहत्तर सौ छिहत्तर इन्होंने वैकेंसी यहाँ पे भरी है, यानी ये ही वैकेंसी इन्होंने यहाँ पे ली है। अब कितनी वैकेंसी खाली रह गई हैं, तो लगभग अगर मैं अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊँ सात हज़ार पाँच सौ सात हज़ार पाँच सौ सैंतालीस में से यदि माइनस मैं यहाँ पे छः हज़ार नौ सौ छिहत्तर करूँ तो लगभग आप मान सकते हैं पाँच सौ इकहत्तर वैकेंसी आपकी यहाँ पे खाली रह गई हैं, पाँच सौ इकहत्तर वैकेंसी खाली रह गई हैं। अब ये खाली वैकेंसी हैं तो बहुत सारे बच्चों के मन में ये बात आ रही है सर क्या सेकंड मेरिट आने वाली है, क्या सेकंड मेरिट इसमें लगेगी। अब बच्चों एक चीज़ आप मुझे यहाँ पे बताइएगा, बहुत ही अच्छे तरीके से मैं आपको समझाऊंगा इस चीज़ को। यहाँ पे बहुत सारे बच्चों के साथ नाइंसाफ़ी हुई है क्योंकि सबकी अलग-अलग आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कितने बच्चे इन्होंने लिए हैं, कितने बच्चे इन्होंने कम किए हैं, क्योंकि ओबीसी में भी जितनी वैकेंसी थी उतने बच्चे इन्होंने नहीं ले पाए हैं ये। तो मुझे कहीं ना कहीं लगता है इसमें कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम इन्होंने की है, जल्दबाजी के चक्कर में बहुत सारी प्रॉब्लम इन्होंने यहाँ पे क्रिएट करती हैं बच्चे के माइंड में। अब थोड़ा फिजिकल की मैं बात करता हूँ। फिजिकल में देखिए बच्चों के ने क्या किया है यहाँ पे, उन बच्चों के साथ उन बच्चों ने क्या कर दिया जो अच्छे थे, जो मेरिट से बाहर हो गए, जो एक दो नंबर मेरिट नीचे आ जाती तो वो आ जाते और वो फिजिकल भी मार सकते थे। यहाँ पे देखिए टोटल आपके छियासी हज़ार उनचास बच्चे यहाँ पे फिजिकल के लिए इन्होंने पास किए। कितने का फिजिकल है, जिसमें से फीमेल कैंडिडेट की बात बताऊँ तो उनतीस हज़ार आठ सौ बानवे फीमेल कैंडिडेट थे और छप्पन हज़ार एक सौ सत्तावन यहाँ पे मेल कैंडिडेट रहे थे।
अब इनमें से कितने बच्चे ऐसे हैं जो प्रेजेंट हुए वहाँ पे, तो एब्सेंट देख लीजिए, यहाँ एब्सेंट यानी जो नहीं पहुँच पाए बच्चे, यानी किसी कारणवश कैसे भी करके वो नहीं पहुँच पाए, बत्तीस हज़ार एक सौ अठहत्तर बच्चे यहाँ पर नहीं पहुँच पाए। बच्चे अपने आप में बहुत बड़ा डेटा है ये कि बत्तीस हज़ार ऐसे बच्चे जो वहाँ पे एब्सेंट रहे, यानी फिजिकल देने ही नहीं गए। अब इन बत्तीस हज़ार बच्चों ने उन बत्तीस हज़ार बच्चों का कितना बड़ा नुकसान कर दिया जो मेहनत करके और लगभग साठ पे या बासठ नंबर पे रह चुके थे, उनका भी सिलेक्शन हो सकता था अगर ये बत्तीस हज़ार पहले, क्योंकि इन्होंने टेस्ट दे दिया, टेस्ट देने के बाद ये वहाँ पे नहीं पहुँच पाए। अब इनके नंबर का कम थे, वाट एवर रीज़न हो सकते हैं इनके साथ ना पहुँचने के, लेकिन अगर ये बच्चे वहाँ पहुँचते तो इनमें से कुछ तो आपके फिजिकल मारते, तो इसमें दिल्ली पुलिस की क्या गलती हो सकती है जब बच्चे वहाँ पे प्रेजेंट ही नहीं हुए। और जितने बच्चे प्रेजेंट हुए कितने हुए, तिरपन हज़ार सात सौ छियासी बच्चे वहाँ प्रेजेंट हुए। तो बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर फिजिकल में बहुत पब्लिक बच्चे निकल चुके हैं, तो बच्चे नहीं, आप एबसेंट रहे हैं वहाँ पे। अब बत्तीस हज़ार में से कितने बच्चे और आ सकते थे आप लगा सकते हैं, तो यहाँ पे एबसेंट बच्चे रहे हैं। यही कारण रहा है कि आपके फिजिकल में कम बच्चे पास हुए, यानी क्वालिफाई कम हुए हैं, ये कारण रहा था। लेकिन मैं मानता हूँ बत्तीस हज़ार बहुत बड़ा आंकड़ा होता है, बच्चे जो है प्रेजेंट नहीं हुए थे। ये कारण भी है कि आप पहले पेपर कराते हैं, इसीलिए ये कारण है क्योंकि बच्चा पेपर देने चला जाता है जो अच्छी तैयारी का है, लेकिन वो फिजिकल मानने नहीं जाता है। इसीलिए दिल्ली पुलिस पहले फिजिकल कराती थी, बाद में एग्जाम कराती थी। लेकिन जब से पहले एग्जाम हुआ है तो बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो बच्चों को बाहर निकाल देते हैं। हालांकि अगर फिजिकल मार के बच्चा टेस्ट रिटर्न टेस्ट में जाएगा ही जाएगा, वो एबसेंट नहीं होता है। लेकिन ऐसे बच्चे हैं बत्तीस हज़ार जिन्होंने बहुत सारे बच्चों का भविष्य जो है यहाँ पे ख़राब कर दिया है। चलिए और बताता हूँ आपको, यहाँ पे एक चीज़ और शामिल करता हूँ इसमें जो आपको बहुत ही अच्छी लगेगी यहाँ पे, जिससे कि आप समझ पाएंगे कुछ चीज़ें। ये आप यहाँ देख सकते हैं, फिजिकल की मेरिट देख सकते हैं आप यहाँ पे। अगर मैं यहाँ जनरल की बात करता हूँ तो ये पैंसठ पे है और फाइनल मेरिट अड़सठ पे है। ओबीसी की बात करता हूँ यहाँ पे छियासठ पे है। अब बहुत सारे बच्चे बोलते हैं, अब फीमेल कैंडिडेट की भी देख लेते हैं। फीमेल कैंडिडेट की यहाँ पे मेरिट आप देख सकते हैं, ये पचपन पे है, ये भी पचपन पर है और ये साठ पे गई है मेरिट, और जनरल की इकसठ पे गई है, यहाँ पे देख लीजिएगा। अब बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर ये ये क्या रीज़न हुआ, ये रीज़न हुआ है बच्चों। अब बहुत सारे बच्चों के मन में ये सेकंड मेरिट आएगी। बच्चों अगर सेकंड मेरिट आती, आप एक चीज़ लगाइए, सेकंड मेरिट आती तो ये पैंसठ से यहाँ पे जनरल की जो कट ऑफ है वो अड़सठ पहुंची है बच्चों। अब अड़सठ पहुंची है तो इसका मतलब मेरिट बढ़ी है, यानी बच्चे बाहर निकले होंगे, बच्चे बाहर निकले होंगे नहीं निकले होंगे। अगर ये इन्हें बच्चे बाहर नहीं निकालने होते, सेकंड मेरिट लिस्ट आनी होती, तो ये मेरिट क्यों बढ़ाते हैं। ओबीसी की मेरिट भी आपकी देखिए छियासठ पर है और वहाँ पे सड़सठ पॉइंट तिरानवे पे पहुंची है, तो ये भी बढ़ी है बच्चों। तो यहाँ से बच्चे निकाले गए हैं ना, मेरिट बढ़ने का मतलब क्या है, यानी बच्चे फालतू थे उनके पास।
अब सेकंड मेरिट लिस्ट वाले जो बच्चे ये सोच रहे हैं सर सेकंड मेरिट आएगी या नहीं आएगी, तो आपको ये चीज़ यहाँ से समझ में आ जाएगी कि सेकंड मेरिट लिस्ट आनी है आपकी या नहीं आनी है। यहाँ पे मैंने लगा दी है, देखिए फाइनल भी आप देख सकते हैं, जनरल आपकी कितनी गई है बच्चों, यहाँ पे अड़सठ गई है, तो मेरिट बढ़ी है नहीं बढ़ी है। आप देखिए सड़सठ गई है ओबीसी की, तो ये भी बढ़ी है। यानी सारी मेरिटें आपकी बढ़ी हैं। यानी मेरिट बढ़ने का मतलब यही है कि बच्चे उनके पास एक्स्ट्रा थे, तभी तो उन्होंने बढ़ाकर इनको बाहर निकाला है। अब क्यों निकाला बाहर, अब ये भी आप देख लीजिएगा कि बाहर क्यों निकाला इन्होंने, इन्होंने बच्चे इतने कम क्यों लिए, इसके बारे में बताऊंगा आपको। ये बच्चे इन्होंने यहाँ पे इतने इन्होंने दिखाए हैं, यानी इतने इन्होंने लिए हैं, ठीक है। अब ये बाहर क्यों निकाल दिए बच्चे, अब सात हज़ार पाँच सौ सैंतालीस वैकेंसी थी तो लगभग पाँच सौ इकहत्तर बच्चे बाहर इन्होंने क्यों निकाल दिए, तो इन्होंने बाहर इसलिए निकाल दी अगर आप मेरिट बढ़ाते हैं। अब इससे फालतू तो आप ले नहीं सकते, सात हज़ार पाँच सौ सैंतालीस से फालतू तो एक भी वैकेंसी आप भर नहीं सकते, ये ऑलरेडी पहले लिख के बता देते हैं, तो कम वैकेंसी रह सकती हैं इसमें। अब अगर आप एक नंबर और इसे ऊपर बढ़ाते, अगर आप सिक्सटी नाइन करते तो ये, ये आंकड़ा जो है और कम हो जाता, आंकड़ा कम हो जाता। अगर आप इसको और अड़सठ से इसको जनरल को आप सड़सठ पे लेके आते तो ये आंकड़ा, ये आंकड़ा सात हज़ार पाँच सौ सैंतालीस से ऊपर हो जाता, जो कि मान्य ही नहीं होगा। तो इनकी मजबूरी भी थी बच्चों इस वैकेंसी को इतना रखने के लिए, क्योंकि एक पर्टिकुलर चीज़ होती है, अगर इतने बच्चे आ जाते हैं तो उससे कम ही लेने पड़ते हैं इनको, क्योंकि अगर एक भी बच्चा फालतू आ गया तो वैकेंसी के हिसाब से ये उसे नहीं भर सकते। अब पाँच सौ इकहत्तर वैकेंसी में लगभग इकहत्तर बच्चे और आपके सेलेक्ट हो जाएंगे, तो आपके पाँच सौ बच्चे ऐसे हैं जो वैकेंसी खाली रह गई हैं। ये पाँच सौ बच्चे ऐसे हैं जो वैकेंसी खाली रह गई है। अब इसके चलते हुए बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि सर सेकंड मेरिट लिस्ट आनी चाहिए। <clears throat> बच्चों सेकंड मेरिट लिस्ट की बात करता हूँ मैं। यहाँ पे जिन बच्चों के पैंसठ थे जिनका नंबर आ रहा था, मेरिट अड़सठ पे रही है बच्चों, अगर ये उन्हें अगर ये वेटिंग लिस्ट में लेंगे तो बच्चे उन बच्चों को लेंगे जिनके पैंसठ थे, जो पैंसठ से अड़सठ आने तक बाहर हुए थे वो बच्चों वेटिंग लिस्ट में हैं, यानी वो उन बच्चों को ये लेंगे। तो सेकंड मेरिट लिस्ट आनी बिल्कुल भी संभव नहीं है। जो भी यूट्यूब चैनल या कोई भी आपको बता रहा है तो बिल्कुल भी संभव नहीं है सेकंड मेरिट लिस्ट आने का, क्योंकि आपको मैं सारी चीज़ें यहाँ पे समझा चुका हूँ। कितनी भी आपको यहाँ पे कुछ भी है आप देख सकते हैं कि लड़कियों की मेरिट, फीमेल कैंडिडेट की मेरिट भी आपकी बढ़ी है, तो यहाँ भी मेरिट आने की संभावना बिल्कुल जीरो हो चुकी है बच्चा। अब क्या इसमें एनसीसी वालों को क्या दिक्कत आई थी, एनसीसी वालों के लिए बताता हूं बच्चों। यहाँ पे एनसीसी में यहाँ पे बताया गया था कि फिजिकल में आपके जो है नंबर जुड़ने चाहिए थे, हालांकि ऐसा नहीं होता है क्योंकि फाइनल में ही आपके एनसीसी के नंबर जुड़ते हैं। बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर एनसीसी को नंबर ही नहीं मिले, अगर ये पहले नंबर दे देते तो बहुत सारे बच्चे अंदर आ जाते। बच्चे एनसीसी का सर्टिफिकेट आपका तब नंबर उसके दिए जाते हैं जब फाइनल मेरिट होती है। फाइनल में इन्होंने एनसीसी सी सर्टिफिकेट है तो पाँच परसेंट का मतलब पाँच नंबर हो गए, एनसीसी बी सर्टिफिकेट है तो तीन नंबर हो गए, और एनसीसी सी है ए है तो आपके पास यहाँ पे टू नंबर, दो नंबर हो गए। अब बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर इसमें जो है उन्हीं बच्चों को नंबर दे दिए गए जो सेलेक्ट थे, ऑलरेडी वो तो सेलेक्ट थे ही, तो यहाँ पे अगर ये फिजिकल में नंबर दे देते अगर ये फिजिकल में नंबर दे देते एनसीसी वालों को तो बहुत सारे बच्चे आ जाते, लेकिन इनको ऐसा थोड़ी ना पता था कि इनके फिजिकल में सारे बच्चे बाहर हो जाएंगे। ये फाइनल में दिए जाते हैं। अगर आपका एनसीसी सर्टिफिकेट है तो उसको चेक करके फाइनल में आपको नंबर दिए जाते हैं, पाँच नंबर, तीन नंबर, दो नंबर, ये फिजिकल में नहीं दिए जाते हैं बच्चों। तो इन्होंने ऐसा ही किया है, फिजिकल में ना देके इन्होंने फाइनल में दिए हैं। अब उन बच्चों को नंबर ज़्यादा मिल गए, अब एनसीसी के जो और बच्चे हैं उन्हें थोड़ी दिक्कत आ रही है, सर अगर हमें पहले मिल जाते तो हम फिजिकल मार लेते। बच्चों ऐसा नहीं होता है, जो घर भर्ती का प्रावधान होता है, जो नोटिस एक बार निकल जाता है उसी के हिसाब से आपको नंबर दिए जाते हैं। और मुझे नहीं लगता इन्होंने कोई भी ऐसी चीज़ अनफॉलो की है जो आपके नोटिफिकेशन में लिखी हुई थी। तो यहाँ से भी अगर एनसीसी वाले आपको लगता है बच्चों को कि हमारे साथ ये दिक्कत हुई है तो ये भी गलत है बच्चों। यहाँ पे ऑलरेडी पहले ही इन्होंने बता दिया था कि आपका जो फाइनल में आपके ये नंबर जुड़ते हैं। जैसे आपको बता दूं फिजिकल पे अगर आपको पहले जो तो फिजिकल के नंबर थे, अगर आपकी हाइट जो है एक अस्सी से आपके ऊपर है, एक अस्सी से ऊपर है या एक अस्सी है, तो आपको नंबर दिए जाते थे, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर। तो ये नंबर बच्चों पहले नहीं दिए जाते थे, ये फाइनल में दिए जाते थे। जब फाइनल मेरिट आपकी आती थी उसमें आपको ये नंबर दिए जाते थे। इसी तरीके से ये नंबर भी आपको फाइनल में ही दिए जाते हैं बच्चा। तो मुझे नहीं लगता आपको यहाँ से भी एनसीसी वालों को भी कोई दिक्कत होगी। अब इसमें बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर ये धांधला है, ये ऐसा कर दिया, वो ऐसा कर दिया। हाँ बच्चों, ये मैं मान सकता हूँ कि इन्होंने जो है पाँच सौ वैकेंसी, यानी जो ये 500 वैकेंसी खाली जा रही हैं, ये नाइंसाफ़ी है, क्योंकि ये बच्चे जो है बहुत ही, तो आपको पता होगा 500 वैकेंसी के ऊपर एक न्यू वैकेंसी आ जाती है और 500 वैकेंसी भी बहुत ज़्यादा फाइट हो जाती है। तो मैं मानता हूँ 500 वैकेंसी खाली रहना अपने आप में बहुत बड़ी वैकेंसी है बच्चा। तो इन्हें देखना चाहिए था, ये ये गलत हुआ है। वैसे अगर जो बच्चे बिल्कुल सेलेक्ट थे, आपको 500 बच्चे वो भी ले लेने चाहिए थे, क्योंकि आपको वैकेंसी का महत्व पता नहीं है। एक बच्चे को ही पता होता है कि वैकेंसी कितने दिन में आती है, किस तरीके से वो अपनी उम्र को मैनेज करता है, पढ़ाई करता है। तो यहाँ पे 500 वैकेंसी खाली रहना अपने आप में बहुत बड़ा अमाउंट है, ये 500 वैकेंसी बहुत बड़ा नंबर है। तो यहाँ पे ये गलत हुआ है कि इतनी बड़ी वैकेंसी खाली रही है। खैर अभी आपको पता होगा बहुत जल्द जो वैकेंसी आएगी उसमें ये ऐड हो जाएगी। तो जिन बच्चों को अभी थोड़ा इसमें डिप्रेशन है, आप यहाँ से फिजिकल नहीं लगा है आपका, तो बच्चों डिप्रेशन बिल्कुल भी ना माने, क्योंकि आपकी आपको पता होगा एसएससी जीडी की आपकी वैकेंसी चली हुई है, यूपी पुलिस की आपकी वैकेंसी चली हुई है, तो अच्छे से अपनी तैयारी करिए। ये तो आपकी किस्मत के ऊपर है कि आपको कौन सी वैकेंसी मिलनी है, कौन सी नहीं मिलनी है, और मेहनत करते रहिएगा बस। तो गाइस ये थी आज की हमारी वीडियो। आशा करता हूँ वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। तो मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड।